ट्रेडर फेडेशन वेरोस नेरू मार्केट की ओर से आज बड़े दुख के साथ और मजबूर होके हेल्थ डिपार्टमेंट जो है जो यहाँ पे मोते हो रही है उनको नहीं रोक पाई और रोजाना चालीस से पचास लोगों की मोत हो रही है और जमू के लोगों को बैड नहीं मिलने वेंटिलेटर नहीं मिलने तीन दिनों के अंदर 132 लोगों की मोत हुई है जमू डुवीजन के अंदर और जी एंसी हास्पिटल में चालीस लोगों की मोत हो रही है बड़ा अनफार्चुनेट है और हमारे हेल्थ डिपार्टमेंट के कमिशनर सेक्ट्री शीडी अटल डूलू जी ऑफिस में बैठके सर्कुलर निकालते हैं कि सीनियर डॉक्टर वाड में जाके दोरा करें मैं समझता हूँ ऐसे अफसरों को बर्खास करना चाहिए आप चाहें तो नीचे हमारा वारूम त्यार है उसमें राशन भी पड़ा है हमारे ऑक्सिजन स्लंडर भी पड़े हैं और बाइप मशीने पड़ी हैं और हमारे जो भी दवाईएं पड़ी हैं और सेनिटाइज और जो भी जौूरित है लोगों को वहम प्रवाइड करने के लिए त्यार है और आपको बताते हुए मुझे खुशी है अपि मीडिया के माद़ियुम से आपको बताला चाहता हूँ हमें खुशी है कि जो वाईपैब मिशीने हैं पांच जो बाइप मशीन हमारी फैडरेशन ने ली थी उससे अठारा लोगों की जिंदगी बची है आप मेरा एक्सपीरियंस और डक्टर से कंसर्टेट करने के बाद यह है कि कोवीड के जब ऑक्सीजन लेवल कम हो जाता है उसमें बाइप की जो जुरूरत है वह वेंट लेटर लास्टेज में होता है लेकिन जो फॉस्ट कंडिशन है वह वाइप की जूरत परती है और मुझे बताते हुए खुशी है कि मेरी जो फैडरेशन ने इतना अच्छा काम किया है और अठारा लोगों की जाने बचाई हैं बाइप के द्वारा और अक्सीजन स्लंडर भी हमने प्रवाइड किये हैं लोगों को घर तक उन लोगों को भी बचाया जा चुका है यही बस आज के लिए जो हमने यह बलाया था नीचे हमारा वाल रूम क्यार है आप वहां की जो है फोटो ले सकते हैं थैंक्यू वेरी मुझ